मुझा बूर्णिंग कैसे हैं आप सभी लोग उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे बढ़िया होंगे तो प्रेंड मैं भी अच्छी हूं बसला आप लोग का प्यार है धेल सा रासिवाद है तो दोस्तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप से बता दें कि आप लोग हमारे वीडियो को लाइक कर दिया करो कमेंट किया करो चैनल पे नए हैं तो सस्क्राइब कर लीजिये हमारे चैनल को और दोस्तो आप लोग अपना जादस जादा प्यार और सपोर्ट दीजिये हमें इधर हम कर रहे हैं पूजा नहाद होके हो गए है रेडि तो सुबा की सुबात हो चुकी है और अभी बज रहे हैं आठ और यहां अराध्या भी उठ गई है मैं भी उठ गई तो अराध्या केला उठा के ले आई हैं केला खा रहे हैं और यह हमारे घर में केला नहीं रखती हैं जे देख लेती हैं तो केला उठा उठा के खाती रहती हैं बहुत परिसान करती है और केला खाती कम है फेकती जादा है और इधर मैं कर रहे हूं लड्डू को पाल का सिंगार कर दिया है मैंने और आज इनको मैंने वाइड ड्रेस प सब्सक्राइन के ऐधार के हैं थो देर में इनको नहलांगे अभी मुझे और काम भी करने है तो बत्त सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने लगे गर्मी पर उतनी जादा अभी नहीं तो अभी सुभा सुभा नहीं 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 लाते हूं कि उनको अभी बुखार जुखाम से उसा ही हुई है तो और यहां हमारी पूजा होने के बाद फिर मैं आ गई थी किचन में और किचन में हमारे आज सबजी में है कद्दू तो यह कद्दू का लाया था हरा कद्दू एकदम कच्चा है तो मैं इसको चीलूंगी नहीं बस उसके बीज निकाल दिये हैं मैंने और बिना चीले ही बनाओंगी क्या चीलना इसमें कच्चा है एकदम कद्दू तो इधर आराध्य आ गई हैं और यह तो कहीं भी कोई कुछ भी करें इन्हें पहले बैठना है और ही कोई भी काम करने नहीं देती जो भी करने बैठो तो ये करती रहती हैं बीच में इनको गोदी में आना है गोदी ले लो कि अच्छी लगती है खाने में और ये बोतल लेके देखो हमारे उपर बैठ रही है ये कह रही है मुझे गोदी ले लो फटापट से इनको गोदी में आना है तो मैं कोई भी काम करती तो ये पहले ही आगे आ जाती है क्या करूं और इसने आज चड़ी नहीं पहन रखी है सुसू कर दी और मैं इदर काम कर रही थी तो किसी ने अगर कोई पहना था भी ये किसी से पहनती भी नहीं है बहुत ज्यादा सैतान हो गई है और ये दूद नहीं पी रही थी ये कह रही थी कि हम मेरे पास मैं दूद आया था तो मैंने सबजी बनागे लेके साथ थ्याद्य में दूद भी गरम कर लेती हूं तो दोस्तों यहां पर कर रही हूं दूद गरम और दूद गरम हो जाय क्यों कि सांख अकल दूद बचा भी नहीं है इनके लिए इस को जब भी बोतले के खड़ी हो जाए तो मैंने आराध्या को भी साथ नहिला दिया है उसका कौन सा हाथ पकड़ना है तो इधर अराध्या को मैंने नहिला दिया है और चड़ी उनको पहना दिये तो देखो कप्ड़े पहनाने चली यहूँ बढियान तो ऐसे बहाग गई बस दोस्तों और कपड़ें पहना रही ज़ defines करें तो अईसको मुझा नहीं पहनतेyon कपड़े कपड़ें बहुत जादा सैतनी हो गई हैं झार्णड़ी क Bock यह दोनों है ना networking यह लोग करते हैं तो यह बहुत ज्यादा करते हैं और इसको अपड़े पहना रही थी वर्यान के उपर जाल रहे हैं तो पीर से भाग रही है चोटी तो इसने करवाई ही नहीं तो मैंने इसकी कुटी साम को की ति दिन में नहीं कर पा, इसने करवाई ही नहीं, तो मैंने Obrig Всё, तो यह रोएगी इसलिए मैंने नहीं की थी चोटी और वैसे तो कल की बंद ही है, तो वैसे बाल विकले हुए उसके नहीं हैं मैं अच्छे से बांद देती हूं तो नहीं विखड़ते हैं और बहुत इसको मैंने लाड़ प्यार करके तब इसको मैंने कपड़े पहना पाए थी यह बहुत ज्यादा सेतानी हो करने लगी थी जब रजस्ती समझे लेक तरीके से नहला से लेनों वहीं हो तो अब नहाती है बहुत अच्छे से बोल दो हैं नहाने चलो तुछ रंध बात रूम में भूझ जाती हैं कर बच्चे तो पानी के बहुत साथ़ीन होते कहलने में बहुत आगे हैं तो इनको मैंने नहाद लाकर एक्दम तयार कर दिया है और फिर इनको कपड़े-पड़े पहनाने के बाद मैं आ गई थी किचन में और मुझे नमकीन भी खतम हो गई थी तो एक तरफ दूर मेरे जो रखा था वो तो मेरा गरम हो गया था और अम मैं बना रही हूँ सब्जी तो दूसरे चूले पर चड़ा दी थी मैंने और इधर थोड़ा सा कड़ाई में तेल भी रखा हुआ है पहले से ही तो मैंने सोचा नमकीन खतम हो गई थी भूनी हुई तो मैंने सोचा इनको भूंज लेती हूं क्योंकि चाय के साथ सुबह कुछ होता नहीं है तो खा और यहां तो आचले को रहा थाइन थाने थन्डी में मतलों खा लें अच्छी लगती है और गर्मी में ज्यादा गर्मी होता है विल्कुल भी मन नहीं करता है खाने को तो मैं यहां पर भूंग लेती हुए उब कि बच्छा ई-बच्चा नुकसान करती हैं तो सब लोग खा लेते हैं चाय के साथ में अच्छी लगती अब लाए हैं तो उनको खाना ही है फेकना तो है नहीं तो मैं यहां पे बुन लेते हूं और मुझे तो यही वाली अच्छी लगती है और रंग विरंगी एक बार में लाई थी कलर वाली तो बिल्कुल नहीं अच्छी लग रही थी मुझे वो पता नहीं अजीव सा उसका स्वाध हो रहा था तो घर से तो बनके अभी आ नहीं पाई हैं घर में तो बनाते हैं सब लोग होली पर मेरे घर कोई आया नहीं है इधर मेरी सबजी भी बन गई और ये ये आये हैं चाय लेके तो आज इन्होंने चाय बना के मुझे पिला दी है तो ये चाई मुझे देने के लिए थी तो मैंने इनको कहांनल बीट छाय के साथ खालो तो यह कह रहे हैं मैंने झाँ उट ले लो तो मैं इनको नमकिन दे रही हूँ यह चाय पिएंगे तो चाय के साथ में खा लेंगे और अपने थोड़ा सा नास्ता भी हो जाएगा इनका खाली चाय पीने से नुकसान भी करती है मुझे तो बहुत नुकसान करती गैस बनने लगती है पेट में इसलिए मैं ज्यादा चाय नहीं नहीं पीती हूं ऐसे बिना चाय के खुजारा भी नहीं होता है फिर मैं यहां पे आने तक इनके मेरे तक रहें पर देशा है तो अच्छी है यह पर बच्छे लेटे लिए नहीं आने तक आहेंगे मैं अबने मेरे बाल बड़े होंगे तो मैंने का चल तू चोटी बांद ले ना तो इधर पिर मैं आ गए थी आटा चाय पीने के बार पिर मैं यहां पे आठा सान के लिए आगई हूं और यहां पे यह आटासान के रोटी बना लेती हैं क्योंकि रोटी भी बनाने और हमारी देखो बींस और सेमी रखी हुई हैं पनाने के लिए पर कप्ड़ा डाल रखा जब भी आती है तो यह कईला उठा के ले आती है देदे करती रहती हैं इसलिए मैंने ढख दिया है और फिर भी उठाई लेती है कपड़ा हटा के फेग देती है उठाके ले जाती है फिर वैंने यहां पे बना ली है रोटी भूख भी लग रही थी अनिकेद को तो अनिकेद ने भी मतलब आधी चाय मैंने पीती आधी अनिकेद को दे दी थी हमने पूरी नहीं पीती और यह वीडियो जब हम बना रहे तो तो अनिकेद बीच-बीच में जहां के देख रहाता तो उसे पूरा नहीं दिखा रहा था अखाली खपना सीव थोड़े से बाल देख रहा था बार बार उसे पता नहीं क्यों बाल बड़े करने की कितनी सौक है और सब्सक्राइब करने के लिए और सलाथ बगेरा मैंने नहीं काट पाया था तो यह कह रहे रहते हैं चार बज़े खाने का कौन सा टाइम है वाई तो कहले जब बार बज़े खाऊंगा तो चार बज़े खाऊंगा ही वैसे यह दो तीन डाई के बीच में खा लेते हैं दो को भी खाना दे दिया है यह भी खा रहा है तो और मैं भी साइड बैटके खाने लगी थी मुझे भी भूख लग रहे थी अपने लिए भी निकाल के लिया थी तो मैं भी यहीं बैटके खाने लगी पर मैं नहीं दिखाई दे रहे हूं आपनों को क्योंकि मेरी तरफ कामरा नहीं था मैं अलग बैठी थी और यह भी अपना खा रहे हैं और फिर इधर खाना उना हो गया है हम लोगा तो सब हम तो खा चूके थे यहीं लोग चुक्तən हैं यह लोग ने नहीं खा पाया था खाना तो यह लोग अपना भी खाही रहे हैं अनकीत बहुत दीरे खाना काता है और मैं ठोड़ा जल्दी खा लेती हूं क्योंकि मुझे आदते सुरूब से जल्दी खाना खाने की फिर मैं खाना खाने के बाद मैंने यहां पर आया के यह सफाई की किचन की खाना मैंने का खाना खाल उसके बाद ही करते हैं सफाई तो यह हमारी किचन छोटी पड़ती है ना मुझे तो दिक्कत होती पानी नीची आजाता है, तो मैं इसको क्या करती हम घीले sleeping कपड़े से तोकरी को साफ कर देती हम उसी साफ हो जाती है और पिर मैंने गया चूला बगयरा साफ करके वोर्य थे जाव कर दिया, यह भी साफ कर ना था, खिचन बगयरा हम आज पिर मैंने ये बरतन वगेरा सारे धो लिए कि अलए कि बरतन वेज खचलेंश दो कि बरतन वो लुझे एंधा êया चब चाहिंए झानने वे-जाया चाहिंने ये खचią है झाल तुर्ण बाला मक्कन रखा था तो मैंने सोचा इसको मैं इसको मैं गी बना लेती हूँ क्योंकि अभी नवरात्री आ रही है तो पूजा में काम आएगा और खाने के लिए भी गी चाहिए होता है तो वैसे तो यह गाय का गी है तो इसको हम लोग खाते नहीं है अपना एक यच्टा रहता है मेरा घी तो बाहर से कभी मंगाते ही नहीं जो देरी और स्सुराल में नहीं हमारे कोई जानवर इख कभी नहीं रहें तो वहां से कभी आता है आपके कने आपके का तो पूसे हैं कि अटे है अब तुम्हारे पानेटेजित अब देजाए प्रॉप कि अब लिए नंबर निया आता है मैं यह मारा कि बन के हो गया है डि तो दोस्तों अभी हमारा सारा काम अब हो गया है यह हमारे सुबे से दोपहर तक का यह हमारा इतना काम काश था तो इतना ही मैं बनाती हूं वीडियो और ज्यादा आगे बनाऊंगी फिलाल अभी मुझे थोड़ा सा टाइम नहीं मिल पाता है क्यों बीटिया छोटी है इस चक सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को देखते हैं और पूरा देखा करिए वीडियो को काट काट के मत देखा करो पूरा देखा किजी आप लोग तो और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को देखे लाइक कर दिया करो कमेंट करके बताया करक अपने ड्रोइंग कि यह ड्रोइंग के बहुत सौखीन है तो दोस्तों आज के हमारे बच्चों के लिए ही लाइक जरूर करना केमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा